अब हो गया ना साफ, अब क्या पेट्रोल मारूं इस पर। हाँ भाई, तो एक वीडियो बनाई थी यार VIVO S12 पे, वो सीरीज़ चाइना में लॉन्च हुई थी, अब वो सेम चीज़ इंडिया में लॉन्च हो गई है। तो प्राइस के साथ साथ काफ़ी सारी चीज़ें बदल गई हैं। तो एकदम ऐसे ध्यान एकाग्रित करके, एकदम खाना पीना खुजाना छोड़ के बाद में रिप्लाई कर लेना उसको। तो चलो शुरू करते हैं अंताक्षरी। दो लॉन्च हुए हैं, V23 और V23 Pro। V23 start है तीस हज़ार से, V23 Pro start है थर्टी नाइन थाउजेंड से, तकरीबन चालीस हज़ार रुपये। नए फ़ोन की पार्टी वार्टी भी तो दोगे ना। तो पहले V23 Pro की बात कर लेते हैं। चालीस हज़ार में प्लास्टिक का फ्रेम है, सिंगल स्पीकर है, कोई आईपी रेटिंग नहीं है और वायरलेस चार्जिंग भी नहीं है। मेन लेंस है 108 मेगापिक्सल का, दूसरा है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा है 2 मेगापिक्सल का macro. Basically Vivo V23 Pro एक ऑफलाइन मार्केट में बिकने वाला फ़ोन है। तो बेसिकली जो थोड़े से कम इन्फॉर्म्ड लोग होते हैं कि भाई तीस चालीस हज़ार का फ़ोन लेना है, तो ऐसे ही ऑफलाइन मार्केट में चले जाते हैं, वो उनको vivo का V23 Pro दिखाएंगे, बोलेंगे यार vivo का फ़ोन है, देखने में अच्छा लग रहा है, तीन तीन कैमरे हैं तो अच्छा ही होगा। लेकिन भाई Vivo V23 Pro हमें नहीं लेना। बाकी जो स्टैंडर्ड V23 है उस पर पूरी वीडियो बनाई है, तो अब कंटिन्यू करते हैं। तो भाई डब्बे में फ़ोन है, 44 वॉट्स का अडेप्टर है, प्लास्टिक का केस भी है और ईयरफोन्स भी दिए हुए हैं भाई इन्होंने, और ईयरफोन्स भी three point five M M headphone jack वाले। लेकिन फिर vivo को याद आया कि यार हमने ईयरफोन्स तो दे दिए, लेकिन इस फ़ोन में three point five M M headphone jack तो है ही नहीं, क्योंकि पतला फ़ोन बनाते हैं ये। तो फिर इन्होंने साथ में वो अडेप्टर भी दे दिया, वो type C to three point five M M headphone jack वाला। तो जो ओवरऑल सामान मिल रहा है डब्बे में वो बढ़िया है, और जो 44 वॉट्स का चार्जर ये लोग डब्बे में दे रहे हैं तीस हज़ार में, बहुत बढ़िया। तो भाई इस फ़ोन का जो USP है, यानी यूनिक सेलिंग पॉइंट, वो ये है कि इसका जो बैक है वो कलर चेंजिंग है, सिर्फ गोल्ड वाले कलर के लिए। जो ब्लैक वाला वेरिएंट है उसकी बैक में कोई कलर चेंज नहीं होता। बेसिकली उसकी बैक को आप यूवी रेज के नीचे लाओगे तो उसका कलर चेंज होता है। अब या तो कोई यूवी रेज वाला डिवाइस खरीद लो महंगा सा, या फिर अपना वही ओल्ड स्कूल सूरज के नीचे बैठ जाओ, मूंगफलियां लेके, बस बढ़िया एकदम। और जो बैक ग्लास है उसमें टेक्सचर है, तो अगर हम उसको नंगा यूज़ करेंगे तो उसमें पीछे फिंगरप्रिंट के निशान नहीं छपेंगे, तो बहुत अच्छा है। लेकिन प्लास्टिक का फ्रेम है थर्टी थाउजेंड में। अब ब्रांड्स इस प्राइस पॉइंट के अराउंड क्या करते हैं कि भाई बैक फिर भी एक बार को प्लास्टिक की चलेगी, लेकिन जो फ्रेम्स हैं वो ज़रूर मेटल के हो, क्योंकि उससे एक एडेड प्रोटेक्शन मिल जाती है। अगर आपका फ़ोन ऐसे साइडवेज गिरेगा तो अगर मेटल के फ्रेम्स होंगे तो काफ़ी हाई ड्यूरेबिलिटी मिल जाती है फ़ोन को। लेकिन vivo ने थोड़ी सी अलग अप्रोच रखी, प्लास्टिक के फ्रेम दिए, तो थोड़ा सा ड्यूरेबिलिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ रहेगा यहाँ पे। फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो इन डिस्प्ले है, और vivo के जनरली सारे फ़ोन्स में ही इन डिस्प्ले देते हैं ये, जिसमें भी एमोलेड स्क्रीन होती है। और सिंगल स्पीकर है तीस हज़ार के फ़ोन में।
भाई बीस बाईस हज़ार से ऊपर जो भी फ़ोन्स आ रहे हैं उनमें ड्यूअल स्पीकर्स होते हैं और ठीक ठाक क्वालिटी होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई वो एकदम जो महंगे फ़ोन वाले ड्यूअल स्पीकर्स होते हैं वो होते हैं, लेकिन फिर भी सिंगल स्पीकर सिंगल स्पीकर होता है और ड्यूअल स्पीकर ड्यूअल स्पीकर होता है। सिंगल में ड्यूअल जितनी लाउडनेस नहीं आ सकती। और स्क्रीन प्रोटेक्शन में है ये अपना क्या लिखा है, शॉर्ट सेंसेशन, क्या स्पेलिंग है इसकी, किसी आठ सौ रुपए की ड्रिंक का नाम नहीं लग रहा शॉर्ट सेंसेशन, बट हाँ जो Vivo short sensation glass use करता है वो अच्छी खासी ड्यूरेबिलिटी का होता है। और भाई स्क्रीन डिजाइन में बीच में नॉच डाल दिया है। ये मैंने पुरानी वीडियो में भी बोला था कि भाई इन्होंने जो नॉच है उसका सदुपयोग नहीं करा, जो इन्होंने एरिया जो कैप्चर किया है वहाँ पे ड्यूअल कैमराज ठीक है, लेकिन साथ में एक I R वाला फेस अनलॉक भी ऐड हो सकता था, क्योंकि आजकल के जो एंड्रॉयड फ़ोन्स होते हैं उनमें जो फेस अनलॉक होता है हार्डली कोई यूज़ करता है, लेकिन वो कैमरा बेस्ड होते हैं। अब वो एक्यूरेट भी लेस होते हैं, उसमें प्राइवेसी का भी खतरा रहता है और साथ में वो स्लो भी होते हैं। लेकिन जो I R based होते हैं, जो मेनली आजकल सिर्फ आईफोन्स में होते हैं, वो एक्यूरेट भी होते हैं, सिक्योर भी होते हैं और फास्ट भी होते हैं। तो अगर इन्होंने नॉच डाली तो ये भी उसको एक बार इम्प्लीमेंट करने का सोच सकते थे, वो थोड़ी सी नई पहचान भी देता है इसे। तो वही सिम कार्ड स्लॉट में या तो दो सिम डाल लो या फिर एक सिम और एक माइक्रो एस डी कार्ड, मतलब हाइब्रिड स्लॉट है। लेकिन बेस स्टोरेज one twenty eight G B की है, तो ऐसी कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए, मतलब ठीक है वन ट्वेंटी एट जी बी। और फाइव जी बैंड्स भाई सात हैं, तो ठीक है भाई, एकदम बॉर्डर लाइन पे है। अगर इससे कम बैंड्स होते तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होती। 6.44 इंचेस की है भाई, तो ये बढ़िया है, काफ़ी परफेक्ट साइज है। फुल एच डी प्लस है तो रेजोल्यूशन भी अच्छा है, एमोलेड स्क्रीन है, बढ़िया है। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, थर्टी थाउजेंड में और थर्टी फाइव थाउजेंड में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट थोड़ा आ जाता है, तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज बेटर रहता थोड़ा। स्क्रीन में H D R ten plus की सर्टिफिकेशन है, तो एकदम ऐसे डीप ब्लैक्स, एकदम ऐसे चटक वाइट्स, तो वो एरियल की एड थी ना,
चौंक गए मम्मी।
तो एकदम ऐसे चौंधा मारेंगे वाइट्स आंखों में। तो जो भी एच डी आर कॉन्टेंट होगा यूट्यूब पे या ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स में, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, जी फाइव और बालाजी वगैरह, तो उसका जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। स्टोरेज टाइप है U F S two point two और RAM type L P D D R four X, दोनों ही बहुत अच्छी चॉइसेस हैं, प्राइस को देखते हुए भी अप्रोप्रिएट है। यूजर इंटरफेस में है फन टच ओ एस ट्वेल्व, जो कि एंड्रॉयड ट्वेल्व पे बेस्ड है, तो बढ़िया है भाई कि ये phone out of the box latest Android version पे आएगा। और फन टच ओ एस पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुआ है, काफ़ी स्मूथ एनिमेशंस हैं, थोड़ा सा ब्लोटवेयर रहता है बट उसको छोड़ के ओवरऑल अच्छा यूजर इंटरफेस है। प्रोसेसर की ताकत है डायमेंसिटी 920, कुछ नहीं है। प्रोसेसर बहुत पावरफुल है, सिक्स नैनोमीटर पे बेस्ड है, तो थर्टी थाउजेंड का प्राइस रेंज देखते हुए काफ़ी अच्छी एफिशिएंसी मिलेगी इस प्रोसेसर में। काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है गेमिंग के लिए, मल्टीटास्किंग के लिए, डे टू डे लाइफ के लिए एकदम। फोर्टी टू हंड्रेड एम एच की बैटरी है, अब vivo का बैटरी के साथ ना थोड़ी पुरानी दुश्मनी है, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज इन दोनों का चलता रहता है, क्योंकि डिजाइन पे ये थोड़ा ज़्यादा फोकस करते हैं, थोड़े पतले, थोड़े से स्लिम फोन्स बनाने की कोशिश करते हैं। But forty two hundred M H battery is not bad, just enough रहेगी अगर 90 हर्ट्ज पे यूज़ करोगे। बाकी अगर इसका रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज पे कर दोगे तो काफ़ी इंप्रूव भी हो जाएगी। तीन आंखें हैं इस फोन की, पहली है 50 मेगापिक्सल की एफ वन पॉइंट एट नाइन, दूसरा है 8 मेगापिक्सल एफ टू पॉइंट टू और तीस हज़ार में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड नहीं देना चाहिए भाई, अच्छा नहीं लगता। और तीसरा है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, जो ना होता तो बेटर होता। 2 मेगापिक्सल से कोई क्वालिटी नहीं आई भाई मैक्रो शॉट्स में। वीडियो रिकॉर्डिंग में अप टू फोर के थर्टी एफ पी एस या फिर टेन एट्टी पी में thirty F P S, sixty F P S का ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। फ्रंट में दो कैमरे हैं, पहला है 50 मेगापिक्सल का F two point zero, main lens है स्टैंडर्ड, एंड दूसरा है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एफ टू पॉइंट थ्री थ्री के साथ। वाइड लेंस है ग्रुप फोटोज के लिए या फिर आपके पीछे ऐसे हरियाली हो तो उसको कैप्चर करने के लिए, पेड़ पेड़ पौधे। प्राइसिंग में भाई eight one twenty eight thirty thousand, twelve two fifty six thirty five thousand. तो यार थोड़ा सा ना कंफ्यूजिंग फ़ोन है ये, मतलब प्रोसेसर अच्छा है, डिज़ाइन अच्छा है, जो कैमरा का मेन लेंस है उससे फोटोज़ भी अच्छी आएंगी, लेकिन प्लास्टिक का फ्रेम है और सिंगल स्पीकर है, तो देख लो यार अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखना पड़ेगा। अगर आपको एक एवरेज स्पीकर और साथ में प्लास्टिक के फ्रेम्स मैटर नहीं करते तो कंसिडर किया जा सकता है। बाकी थोड़ा सा ओवर प्राइस तो है ही ये फ़ोन, और मार्केट में डेफिनेटली इससे बेटर ऑप्शंस अवेलेबल हैं अलग अलग नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए, क्योंकि ये फ़ोन कोई एक नीड सेटिस्फाई करता हुआ तो मुझे नहीं लग रहा, काफ़ी बैलेंस्ड फ़ोन लगा मुझे। तो बस यही थी यार आज की वीडियो, ये रही बाकी वीडियो, सब्सक्राइब कर लेना, मिलते हैं अगली वाली में।